Welcome to Lily artist fabric works. आज मैं आपको लाइट पर्पल कलर के क्लॉथ पे पेंट करके बताने वाली हूँ। सबसे पहले मैं डिज़ाइन ड्रॉ करके दिखा रही हूँ। जैसा कि किसी ने रिक्वेस्ट किया था कि पेन से बना के दिखाइए क्योंकि दिखता नहीं है, तो आज मैं पेन से डायरेक्ट बना के बता रही हूँ। अगर आप डायरेक्ट नहीं बना सकते तो उसके भी कुछ मेथड्स हैं, उसके लिए आपको ट्रेस करना पड़ता है और उसकी वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, तो आप वहाँ से देख के सीख सकते हैं। आज मैं डायरेक्टली ड्रॉ कर रही हूँ, तो आप स्टेप बाय स्टेप देखिए कि किस तरीके से डिज़ाइन को ड्रॉ करते हैं। देखिए, अब मैं पेन से ड्रॉ कर रही हूँ। मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियरली बता दूँ कि आपको नहीं बनाना है पेन से, आपको दिखता नहीं है इसलिए मैंने पेन से बनाया है। बाद में ये जो पे, पेन की इंक होती है जो आप पेंट करके रख देंगे थोड़े टाइम के बाद ये ऊपर आती है, और अगर आपका वाइट फैब्रिक है तो वो बहुत ही अच्छे से दिखती है डिज़ाइन कि आपने पेन से ड्रॉ की है। तो इसको आप अवॉइड करिएगा। मैं बस आपके लिए दिखा रही हूँ ताकि आपको डिज़ाइन अच्छे से ड्रॉ होती हुई दिखे, ठीक है। और एक वीडियो मैंने इसमें बनाई थी, उसमें मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि आपको क्यों पेन अवॉइड करना चाहिए डायरेक्टली बनाने के लिए। हो सकता है आप लोगों में से बहुत लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी हो और ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं, तो मैं नहीं चाहती कि आपका फैब्रिक ख़राब हो जाए, तो आप इस स्टेप को अवॉइड करेंगे। आप या तो ट्रेसिंग मेथड का यूज़ कर सकते हैं, केरोसिन ऑयल का यूज़ करिए, पेंसिल से ड्रॉ करिए, जो भी आपको सही लगता है आप करिए। मैंने पेंसिल से भी बहुत ज़्यादा ड्रॉ करके दिखाया है। इसमें क्या होता है, पेन स्मूथली चलती है और आपको क्लियर दिखता है कैमरे पे, इसलिए मैंने पेन यूज़ किया है और ये बात मैं बहुत ही क्लियरली आपको बता रही हूँ। अब देखिए, फ्लावर मैंने बना लिया है। अब इसको वन बाय वन मैं कनेक्ट कर रही हूँ क्योंकि अभी मुझे डिज़ाइन पेंट करके दिखानी है। तो सबसे पहले चलिए डिज़ाइन को बना के फाइनलाइज़ कर लेते हैं, फिर पेंटिंग का स्टेप शुरू करेंगे। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में जो पेंटिंग में इंटरेस्टेड हैं उनके साथ शेयर करें ताकि वो घर बैठे बहुत ही आसानी से fabric painting सीख सके।
देखिए हमारी इस तरीके से डिज़ाइन बन के तैयार हो गई है। अब हम इसको पेंट करेंगे। तो चलिए पेंट देख लेते हैं कौन कौन सा यूज़ करने वाली हूँ मैं। आपको स्क्रीन पे बहुत ही साफ़ तरीके से दिख रहा होगा येलो कलर मैंने यूज़ किया और क्या नाम है उसका वो मैंने शो कर दिया है। ब्रश मैं Round brush यूज़ करूँगी। और ये देखिए, ये जो है येलो और sap green को मिक्स करके ये हमारा ग्रीन कलर बना है। मैंने आपको बॉटल दिखा दी है। अब स्टेप बाय स्टेप मैं पेंट करूँगी और आप स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखिएगा ताकि आपको बहुत ही अच्छे से समझ आए और आप सीख के पेंट कर सकें। आपने पहली दो लीव्स देखी मैं किस तरीके से पेंट कर रही हूँ। अब देखिए मैं इसमें आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो मैंने बीच के पार्ट पे येलो कलर लगाया है और फिर मैं साइड पे ग्रीन लगा रही हूँ। वही ग्रीन जो हमने sap green और येलो को मिक्स करके बनाया है। इस तरीके से साइड्स पे हम लगाएंगे और आपस में ब्लेंड करेंगे। बहुत ही इजी स्टेप है और यूनिक इसका लुक आएगा। जैसे कि आप लोगों में से बहुत लोग वन स्ट्रोक बनाना चाहते हैं और अगर आपका नहीं बनता तो आप Round brush से इस तरीके से वन स्ट्रोक का लुक ला सकते हैं, जो कि हम आराम से पेंट करेंगे और लुक आएगा आपका वन स्ट्रोक का। येलो और ग्रीन कलर को हम बाद में अच्छे से ब्लेंड करेंगे क्योंकि हमें बिल्कुल ही सेपरेट कलर नहीं चाहिए। अच्छी स्मूथ लुक के लिए आपको अच्छी ब्लेंडिंग करनी पड़ेगी। और इसी तरीके से वन बाय वन हम अपने लीव को पेंट करेंगे, जिससे हमारा वन स्ट्रोक का लुक आए, वो भी Round brush से। तो हम इजी लेके चलेंगे और बेस्ट लुक लेके चलेंगे।
अब आपको मैंने लीव का जो प्रोसीजर है, जिस स्टेप से हमें पेंट करना है, वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम तीनों लीव को एक साथ पेंट करते हुए चलेंगे, क्योंकि हमको स्पीड भी मेंटेन रखनी है। तो आपको मैं इसमें अब ये भी सिखा रही हूँ कि आपको कैसे अच्छी पेंटिंग करनी है और बैलेंस करते हुए अपनी स्पीड को तेज़ करना है। तो देखिए हम जो येलो है, मैंने तीनों लीव पे लगाया, फिर ग्रीन से तीनों को आउटलाइन करके ब्लेंड करूँगी। तो ये हमारी एक साथ जो है जल्दी जल्दी पेंटिंग आगे बढ़ती है। अब हमारी इतनी लीव जो है पेंट हो गई, बट मैंने आपको जब कलर दिखाया था तो उसमें sap green कलर भी दिखाया है। तो अब हम उसका इस्तेमाल करने वाले हैं। sap green कलर लूँगी मैं टिप पे और उसको आउटलाइन दे रही हूँ लीव पे। देखिए मैं एट नंबर का ब्रश यूज़ कर रही हूँ राउंड, और मैंने उसी से आउटलाइन किया है क्योंकि मेरा हाथ सेट है। अगर आपको ये वाले स्टेप में थोड़ी प्रॉब्लम है, अगर आपको ब्रश लग रहा है कि ये ज़्यादा आपकी लाइन मोटी हो जाएगी, तो आप फिर थ्री नंबर का ब्रश यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा पतली लाइन तो चाहिए नहीं कि ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ करना है। आपका लगता है कि इससे ज़्यादा मोटा हो जाएगा तो ये आप ब्रश में कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग यूज़।
इस तरीके से आप Round Brush से वन स्ट्रोक का इफ़ेक्ट बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। I hope कि आपको बहुत पसंद आया होगा। कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। मिलते हैं पार्ट टू में इसके फ्लावर की पेंटिंग के साथ। Till then take care, bye bye, have a nice day.